Hey guys, welcome to my channel आज की इस वीडियो में हम Pre-Raphaelites और Pre-Raphaelite Brotherhood के बारे में discuss करने वाली है previous वीडियो में हमने narrative techniques को discuss किया था उसके लिंक आपको description box में मिल जाएगी तो चलिए start करते हैं Pre-Raphaelite एक group था English poets, painters and critics का जो की 1848 में found किया गया था Pre-Raphaelite Brotherhood September 1848 में found किया गया था ये 19th century का England का बहुत ही important artistic group था Pre-Raphaelite Brotherhood ये जो group था ये दानते Gabriel Rossetti William Holman Hunt and John Everett Millies ने मिलकर बनाया था ये तीनों Royal Academy के students थे दानते Gabriel Rossetti एक poet and painter थे इन्होंने feel किया कि जो paintings and poetry उस time पर चल रही थी वो बहुत ही जादा formal, academic and unrealistic हो चुकी थी उस time की art बहुत ही जादा artificial type की होती थी एकदम बनावटी होती थी आर्टिस्ट उसमें बिलकुल भी reality नहीं डालते थे इस बनावटी art का विरोध करने के लिए ये गरुप बना ये pre-raphelites उस time की art में reality लाना चाहते थे यानि कि वो चाहते थे जो art हो वो बिलकुल भी बनावटी ना हो बलकि उसमें सच्चाई हो, reality हो आर्ट ऐसी हो जिससे हमें enjoyment feel हो और जिसे हम अपने senses से feel कर सकें ये गरुप 14th and 15th century के इतालियन आर्ट से बहुत ज़ादा inspire था ये गरुप उस इतालियन आर्ट से बहुत ज़ादा inspire था जो राफल की time से पहले की थी यानि कि राफल से पहले जो भी italian painters थे उन italian painters से इस गरुप ने बहुत ज़ादा inspiration ली Rafal एक इटालियन पेंटर थे जो गुरुप था ये राफल की टाइम से पहले वाले जो इटालियन पेंटर थे उन से बहोत ज़ादा इंस्पायर था इसी लिए इस गुरुप का नाम प्री रेफलाइट्स था इस group में पहले सिर्फ 3 members ही थे लेकिन बाद में 4 members और add हो गए थे तो total 7 members हो गए थे इस pre-raphelite brotherhood में जो 4 members थे जिन्होंने बाद में ग्रूप जॉइन किया था वो थे James Collinson जो की एक painter थे F.G. Stephens जो की एक painter and critic थे Thomas Wollner जो की एक sculptor थे And William Michael Rossetti जो की एक critic थे विलियम माइकल रोसेटी, दानते गैबरियल रोसेटी के भाई थे क्रिटिक यानि की आलोचना करने वाला, किसी भी चीज के बारे में अपना ओपीनियन रखने वाला इस स्कल्प्टर यानि की मूर्तिकार जो मूर्तिया बनाता हूँ इन सातों की ग्रुप को प्री रेफलाइट ब्रदर हुड इसलिए बोला जाता है, क्योंकि इन सातों ने बहुत भाईचारा दिखाया, इन सातों मेंबर्स की एज 25 इयर्स से कम थी, इस ग्रुप का में एम उस टाइम की आर्ट को प्योरिफाई करना था दानते गैब्रियल रोसेटी की पेंटिंग, गर्ल होट अफ मेरी वर्जिन, एक बहुत ही शानदार पेंटिंग है, जिसमें हमें नैचुरल एलिमेंट्स देखने को मिलते हैं जॉन एवरेट मिलाईस की पेंटिंग, क्राइस्ट इन दा हाउस ऑफ इस पेरेंट्स को रोयल अकैडमी में पब्लिकली डिस्प्ले किया गया था मिलाईस नैचुरलिस्टिक टेक्निक को यूज करने में माहिर थे, इन्होंने अपनी इस पेंटिंग में बाइबल के फिगर्स को यानि की बाइबल के कैरेक्टर्स को बहुत ही अच्छे से प्रेजेंट किया है 1850 में प्री रेफलाइट्स ने एक लिटररी और आर्टिस्टिक मेगजीन फाउंड करी थी जिसका नाम दा जर्म था इस मेगजीन में ये अपने आर्टिस्टिक चिनताओं को एक्स्प्रेस करते थे ये प्री रेफलाइट्स मॉर्डन एज के लिए नई और रिफ्रेशिंग आर्ट लाना चाहते थे इन प्री रेफलाइट्स ने शेक्स्पियर, कीट्स और टैनिसन से बहुत इंस्प्रेशन ली थी इस ग्रुप की लाइफ सिर्फ फाइफ इयर्स ही थी, लेकिन इनका ब्रिटन की आर्ट पर बहुत गहरा असर पड़ा प्री रेफलाइट्स को बहुत जादा प्रेस किया गया, इनकी बहुत ही तारीफ हुई इस्पेशली एक क्रिटिक थे, जॉन रसकिन, उन्होंने प्री रेफलाइट्स की बहुत तारीफ करी थी जिससे प्री रेफलाइट्स भी बोला जाता है, ये एक सेवन मेंबर्स का ग्रुप था, जिसका एम आर्ट में रियालिटी लाना था I hope guys आपके लिए ये वीडियो helpful होगी, वीडियो अच्छी लगे तो like and comment ज़रूर करें और ऐसे helpful content के लिए मेरे चैनल को subscribe करें युनिवर्सिटी वेट्स को अच्छे से समझने के लिए राइट वाली वीडियो पर click करें, thank you